हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल दी वैलो नॉलेज पे जहांपे हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपर्टन नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके परसनल और प्रोफेशनल लाइप में आगे पढ़ने में हेल्प करता है तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं बहुती इंपर्टन टॉपिक के उपर और वो है असली और नकली चांदी को घर बेटे कैसे पैचाने तो आप मैंसे बहुत सारे लोग सिल्वर याने चांदी की ज्विलरी पहनते होंगे आपके पास चांदी के कॉइंस होंगे लेकिन क आपको पता है कि उनमें से कुछ तो कॉइन से फिर ज्विलरी फेक हो सकती है उनमें कोई तो बेसल हो सकती है तो यह सारी चीजे आज हम आपको एक्स्प्लेन करेंगे कि आप घर बेटे ऐसे कौन से नुस्के ऐसी कौन सी ट्रिक यूज़ कर सकते हो जिससे आपको पता चल आपके पास जो भी सिल्लवर की ज्विलरी है या फिर कॉइन है वो असली है या नकली तो सबसे पहला तो तरीका है वो है आइस क्यूब टेकनिक यह आपको क्या लेना है आपके घर में फ्रीज में कोई भी दो आइस के क्यूब रहेंगे यह चोटे चोटे बर्फ के और दोस्तो अगर आपके जो चांदी पे जो आपने जो तुकड़ा रखा है वो अगर जल्दी पिगलता है तो समझ लो कि आपके पास जो चांदी की जुलरी या फिर कोईन है वो असली है क्योंकि चांदी याने सिल्वर की थर्मल कंड़क्टिविटी जो होती है वो बहुत ज्यादा रहती है इसकी वज़े से जो आइस याने बर्फ जो रहता है वो जल्दी पिगलती है तो यह टेकनिक आप घर बेटे कर सकते हो अभी दूसरी टेकनिक यह है कि ब्लीच टेकनिक दोस्तो आपके घर में ब्लीच जरूर होगा आप कभी भी मेकप करते हो या फिर आप ऐसा करोगे वो जो कॉईन या फिर ज्योलरी है वो ब्लैक हो जाएगी और यह इसकी वज़े से होता है क्यूंकि वो ऑक्सिलेशन हो जाता है और अगर आपकी ज्योलरी या फिर कॉईन नकली है तो वह वहाँ पे ब्लैक नहीं होगी वो वैसे के वैसे रहेगी तो यह बहुती आसान तरीका है जिससे आपको सिल्वर याने चांदी जो है उसमें असली या नकली जो भी डिफरंस है वह आप पहचान सकते हो अब यह तीसरी टेक्निक जो है वो तो एकदम सिंपल है उसे कहते हैं मैगनेट टेक्निक यह अगर आपके घर में कोई चुमबक होगा आपको बस यह करना है उस चुमबक को आपको आपकी चांदी के जोएलरी या फिर कौईन के पास लेके जाना है और अगर वो चुमबक की तरफ आकर्शित होता है तो समझ लो कि उसमें मिलावट है उसमें थोड़ा सा मेटल डाला हुआ है उसके वज़े से वो चुमबक की तरफ आकर्शिक होता है तो इस से आप पैचान सकते हो कि आपके पास जो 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 जवेलरी या फिर चांदी के कोईन है वो असली है या नकली तो दोस्तो आज हमने आपको ये तीनों तरीके बता है जो आप घर बेटे कर सकते हो आपको आसानी से पता चल जाएगा कि आपके पस जो भी जवेलरी या फिर कोईन है चांदी के वो असली है या नकली है तो ये सारी इंफर्मेशन आप अच्छे से याद करके रहो और आप अपने दोस्तो या फिर रिलेटिव के साथ भी शेयर करो और दोस्तो हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैलिबल नौलिज शेयर किया है आप हमारे प्लेलिस में जाके टेकनोलोजी से लेके हेल्थ तक और जीके से लेके करंट आप इस सक बहुत सारी जानकारी देख सकते हो और हमारा playlist एक पुरा क्यान का भंडार है आप इसे एक बार जरूँ चेक कर लेना क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी useful information मिल जाएगी तो हमारे वीडियो रेगुलरले देखते रहो हमारे वीडियो को like करो हमारे चैनल को subscribe करो जिससे आपको ऐसी valuable information घर बेटे मिलते रहेगी और वो भी एक ही चैनल से तो यह वीडियो में बस इतना ही था जल्दे मिलते हैं कुछ और important topic के साथ कुछ और interesting knowledge के साथ तब तक के लिए बाइ-बाइ दोस्तो थैंक्यू वेरे मच